जय हिंद डिफेंस लवर्स, आज की टॉप हेडलाइंस कुछ इस प्रकार है। अगस्त महीने से स्टार्ट हो सकती है आर्मी की भर्ती प्रक्रिया। सैटेलाइट इमेजेस में पहली बार स्पॉट हुए इंडियन नेवी के दो प्रीडेटर ड्रोन्स। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री का कहना है कि भारत सरकार आर्टिकल तीन सौ सत्तर का फैसला वापस ले। नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड पर आर्मी ने कंडक्ट करी एक रूटीन फायरिंग एक्सरसाइज और यूक्रेन को हारपून एंटी शिप मिसाइल और सेल्फ प्रोपेल्ड होविट्जर्स हुई रिसीव। कल तुर्तुक सेक्टर में हुई दुर्घटना में जो हमारे सात वीर जवानों ने अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान दिया था, तो उन वीरों के नाम सामने आ गए हैं और उनके नाम हैं सूबेदार शिंदे विजय राव सरजेराव, नायब सूबेदार गुरुदयाल साहू, लांस हवलदार एम डी सजल टी, नायक संदीप कुमार पाल, नायक जादव प्रशांत शिवाजी, नायक रामानुज कुमार और लास्ट नायक बप्पादित्य खुटिया। ये देश इन वीर जवानों के सर्वोच्च बलिदान के लिए सदा इनका ऋणी रहेगा। बाकी इसके अलावा हिंदुस्तान टाइम्स की लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन आर्मी की रिक्रूटमेंट प्रोसेस यानी कि भर्ती की जो प्रक्रिया है, जो कि चाइनीज वायरस पैंडेमिक की वजह से लगभग दो साल से बंद पड़ी थी, तो अब इंडियन आर्मी जल्द ही इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस को रीस्टार्ट कर सकती है। और ये जो जानकारी है ये हिंदुस्तान टाइम्स ने ऑफिशियल सोर्सेज के हवाले से दी है। और इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि टूर ऑफ ड्यूटी वाला जो नया कॉन्सेप्ट है तो उसे भी अंतिम रूप दिया जा रहा है। और ऑफिशियल सोर्सेज के मुताबिक जो रेगुलर रिक्रूटमेंट रैलीज हैं वो देश भर में अगस्त से दिसंबर महीने तक आयोजित की जा सकती हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन आर्मी में वर्तमान समय में personnel below officer rank cadre में एक लाख पच्चीस हजार सोल्जर्स की कमी है और ये जो कमी है ये हर महीने पाँच हजार सोल्जर्स के रेट के हिसाब से और बढ़ रही है। और जब से चाइनीज वायरस पेंडेमिक की वजह से रिक्रूटमेंट प्रोसेस रुकी पड़ी है तो उस वजह से सोल्जर्स की कमी की जो समस्या है वो और बढ़ी है। तो उसी वजह से Indian army personnel below officer rank cadre में रिक्रूटमेंट प्रोसेस को फिर से रीस्टार्ट करने की योजना बना रही है। हालांकि ऑफिशियल्स का ये भी कहना है कि इस कमी ने आर्मी के ऑपरेशन रेडीनेस को प्रभावित नहीं किया है और जो हमारी यूनिट्स हैं वो बिल्कुल अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रही हैं। लेकिन हाँ, रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो रुकी हुई थी उसे अब फिर से रीस्टार्ट करने पर विचार किया जा रहा है और उसके लिए सभी आवश्यक तैयारी भी की जा रही है। और निश्चित रूप से उन सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स के लिए बहुत अच्छी खबर है जो काफ़ी लंबे समय से इस रैली के स्टार्ट होने का इंतजार कर रहे थे। और रही बात टूर ऑफ ड्यूटी वाले कॉन्सेप्ट की, तो उसको लेकर former northern army commander lieutenant general D S Hooda retired, तो उनका ये कहना है कि इस टूर ऑफ ड्यूटी वाले मॉडल को इंप्लीमेंट करने से पहले अभी इसमें थोड़ा और विचार करने की जरूरत है। लेटेस्ट सैटेलाइट इमेजेस में पहली बार यू एस से लीज पर लिए गए इंडियन नेवी के दो M Q nine B drones spot हुए हैं और इन ड्रोन्स को तमिलनाडु के अराकोडम के पास Indian naval air station I N S Rajali में देखा गया है। इसके अलावा एक अपडेट यह है जिसमें the week की एक रिपोर्ट में सीनियर ऑफिशियल के हवाले से बताया गया है कि रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से जो एक एक ग्लोबल चिप शॉर्टेज की समस्या पैदा हुई है, तो इस समस्या ने भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि बी ई एल के कई सारी प्रमुख परियोजनाओं को प्रभावित किया है। हालांकि बी ई एल ऑफिशियल्स का यह भी कहना है कि इतनी सारी चुनौतियों के बावजूद भी बी ई एल का जो टर्नओवर है तो उसमें पहले साल के कंपेरिजन में नाइन परसेंट ग्रोथ देखी गई है। और साथ ही साथ बी ई एल ने तैंतीस पॉइंट तीन zero million U S dollars के एक्सपोर्ट टर्नओवर को भी हासिल किया है। और बी ई एल द्वारा सफलतापूर्वक कई मेजर ऑर्डर्स को भी एग्जीक्यूट किया गया है, जैसे कि लॉन्ग रेंज की surface to air missiles, Akash weapon system, fire control system, integrated air command and control system, advanced composite communication system, integrated electronic warfare suite और कोस्टल सर्विलेंस सिस्टम। और साल के दौरान बी ई एल ने कुछ नए प्रोडक्ट्स और सिस्टम्स को भी इंट्रोड्यूस किया है, जैसे कि laser fence system, I R jammer for active tank protection system, drainage intrusion detection system और ऐसे ही बाकी सब। और साथ में ये भी कहा गया कि बी ई एल को और भी कई बड़े ऑर्डर्स मिले हैं, जैसे कि एल सी ए के लिए एवियोनिक्स पैकेज, फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए advance electronic warfare suite, instrumented electronic warfare range, electronic voting machines, gun electronic upgrade, electronic warfare system for ships, weapon locating radar, integrated observation equipment और ऐसे कई सारे बड़े ऑर्डर्स। और साथ में ये भी कहा गया कि सेम टाइम पर बी ई एल स्वदेशी टेक्नोलॉजीज को विकसित करने पर भी अपना ध्यान केंद्रित कर रही है। और साथ ही साथ B E L core areas और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को रिटेन करने के लिए are and D इन सभी पर भी फोकस कर रही है। और जबकि भारत के एम एस एम ई से खरीद के मामले में बी ई एल ने इकतीस परसेंट तक का योगदान दिया है। और जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में एक और एनकाउंटर स्टार्ट होने की रिपोर्ट सामने आई है। और अभी जिस समय हमें वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तब तक आई रिपोर्ट्स के मुताबिक आज के इस एनकाउंटर में दो और सुअरों को सफलतापूर्वक होरीफाइड किया गया है और ये दोनों के दोनों सुअरों को संगठन हिजबुल के साथ जुड़े हुए थे और ये दोनों ही लोकल टेररिस्ट थे जो कई सारे अपराधों में शामिल भी थे और इनके पास से आर्म्स एंड एमुनिशंस भी रिकवर किए गए हैं। और वैसे जिस हिसाब से जम्मू कश्मीर में एक के बाद एक ऑपरेशन चल रहे हैं तो हमें तो ऐसा लग रहा है कि हमारी फोर्सेस ने ठान लिया है कि दिवाली के इंतजार नहीं करना है, उससे पहले ही सफाई कर देनी है। और वैसे आतंकियों से याद आया, आज पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की तरफ से कहा गया है कि एशिया में शांति लाने के लिए भारत की जिम्मेदारी है कि वो जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सत्तर को हटाने वाले फैसले को वापस ले, ताकि जम्मू कश्मीर का मुद्दा बातचीत के माध्यम से सॉल्व हो सके। वैसे अब तो हम भी थक गए हैं कि इस तरह की न्यूज़ आपको बताते बताते, क्योंकि पाकिस्तान के मंत्रीगण जब भी कुछ भारत को लेकर कहते हैं तो उसमें अधिकतर चीज़ें सेम ही होती हैं, बस जो कह रहा है वो बदलते रहता है। जब तक आर्टिकल तीन सौ सत्तर नहीं हटा था तब तक यही कहते थे कश्मीर दे दो कश्मीर दे दो। अब आर्टिकल तीन सौ सत्तर हट गया है तो अब ये कहते हैं कि आर्टिकल तीन सौ सत्तर वाला फैसला वापस लो, ये इलीगल है, यूनिलैटरल है, ये सब चीज़ें। और कमाल की बात यह है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ये कह रहे हैं कि भारत की जिम्मेदारी है एशिया में शांति लाने के लिए, और शांति कैसे आएगी? आर्टिकल तीन सौ सत्तर वाला फैसला वापस लेके। मतलब कमाल की बात यह है कि पाकिस्तान आतंकियों को समर्थन करना बंद करेगा नहीं, भारत में भेजना बंद करेगा नहीं, और फिर भी ये उम्मीद करेगा कि रीजन में शांति बनी रहे। और पाकिस्तान को ये पता होना चाहिए कि आर्टिकल तीन सौ सत्तर चला गया है, अब वो वापस नहीं आएगा, बिल्कुल ईस्ट पाकिस्तान या फिर बांग्लादेश की तरह। और वैसे भी जो मांगने वाले होते हैं उनको वैसे भी किसी भी तरह के विकल्प की उम्मीद रखनी भी नहीं चाहिए। और इतना ही नहीं बल्कि पाकिस्तान की तरफ से भी एक डिमांड भी की गई है कि भारत आतंकी यासिन मलिक को तुरंत ही रिलीज करे। आप कहें तो प्राइवेट जेट में बैठा के आपके घर भी छोड़ देते हैं, या फिर एक दूसरा अच्छा ऑप्शन भी है कि ब्रह्मोस मिसाइल के ऊपर बैठा के छोड़ा जाए। आप बताइए आपको कौन सा ऑप्शन पसंद है।
लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत के दो सैटेलाइट्स रिसोर्स सेट टू और रिसोर्स सेट टू ए, तो ये दोनों ही ब्रिक्स नेशन के virtual constellation of remote sensing satellites का हिस्सा बनेगी। इस ब्रिक्स रिमोट सेंसिंग कॉन्स्टेलेशन में छह एग्जिस्टिंग सैटेलाइट्स रहेंगी जो कि ब्रिक्स कंट्रीज की स्पेस एजेंसीज की हैं, जिसमें एक है ब्राजील और चाइना द्वारा बनाई गई C B E R S four, Russia के कैनोपस we type और चाइना के गाओफेन सिक्स और जीवान थ्री जीरो टू। हालांकि ब्रिक्स नेशन का जो ये वर्चुअल सैटेलाइट कॉन्स्टेलेशन है ये कब तक ऑपरेशनल हो जाएगा तो इसके बारे में फिलहाल कोई टाइमलाइन जारी नहीं की गई है, लेकिन लेट जून में आयोजित होने वाली अपकमिंग ब्रिक्स लीडर्स समिट के दौरान इस पर कुछ महत्वपूर्ण फैसला हो सकता है। और बाकी इस कॉन्स्टेलेशन में भारत के जो सैटेलाइट्स हैं वो कई अलग अलग ऑपरेशनल एप्लीकेशंस जैसे कि crop production estimation, forest cover mapping, mapping and monitoring land and water resources और इस तरह की अलग अलग एक्टिविटीज़ में क्लाउड फ्री डेटा प्रोवाइड करेगी। आज इंडियन आर्मी द्वारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड पर एक रूटीन फायरिंग एक्सरसाइज कंडक्ट की गई थी और इस एक्सरसाइज में tri service Andaman and Nicobar command से आर्मी और नेवी दोनों के ही कंपोनेंट्स शामिल थे। एक अपडेट ये भी है जिसमें वेस्टर्न आर्मी कमांड की तरफ से बताया गया है कि कल की दुर्घटना में जो हमारे उन्नीस सोल्जर्स घायल हुए थे तो उन्हें आज ट्रीटमेंट के लिए ग्रीन कॉरिडोर के माध्यम से चंडीगढ़ के कमांड हॉस्पिटल में लाया गया है और फिलहाल अभी सभी की कंडीशन स्टेबल बताई जा रही है। बाकी कुछ अपडेट रशिया यूक्रेन से भी सामने आए हैं, जैसे कि यूक्रेन के रक्षा मंत्री की तरफ से बताया गया है कि यूक्रेन को डेनमार्क से हार्पून एंटीशिप मिसाइल्स और यू एस से सेल्फ प्रोपेल्ड होविट्जर्स रिसीव हुई हैं और इन हार्पून एंटीशिप मिसाइल्स को यूक्रेनियन नेपच्यून मिसाइल्स के साथ ऑपरेट किया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ आज शनिवार को रशियन फोर्सेस की तरफ से अनाउंसमेंट की गई है कि उन्होंने अपनी जरकॉन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का भी हाल ही में एक सफलतापूर्वक परीक्षण कंडक्ट किया है। परीक्षण के दौरान इस मिसाइल को एडमिरल ग्रुस्कोव फ्रिगेट से फायर किया गया था और एक हज़ार किलोमीटर की दूरी पर स्थित टारगेट को इस मिसाइल ने सफलतापूर्वक हिट किया है। और रशियन मिनिस्ट्री का कहना है कि इस टेस्ट को उनके नए वेपन्स की ऑनगोइंग टेस्टिंग के हिस्से के तौर पर किया गया है। बाकी अब समय है आज के इतिहास का, तो आपको बता दें कि आज के दिन दो हज़ार पाँच में असम में इस देश के प्रति अपना कर्तव्य निभाते हुए I T B P की थर्ड बटालियन के कांस्टेबल जितेंद्र कुमार ने अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान दिया था। आज के दिन नाइनटीन नाइंटी नाइन के कारगिल वॉर के दौरान नायब सूबेदार लाल सिंह और नायक राकेश चंद भी वीरगति को प्राप्त हुए थे। आज का वो दिन है जब नाइनटीन नाइंटी नाइन में ऑपरेशन सफेद सागर के दौरान flight lieutenant S Muhilan, squadron leader Rajiv Pundir, flight sergeant P V N R Prasad और सार्जेंट राजकिशोर साहू, तो हमारे इन एयर वॉरियर्स ने भी अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान दिया था और इन सभी को मरणोपरांत वायुसेना मेडल से भी सम्मानित किया गया। आज के दिन नाइनटीन नाइंटी नाइन के कारगिल वॉर में सिपाही बूटा सिंह, दो हज़ार दो के द्रास सेक्टर में कैप्टन सतनाम सिंह और दो हज़ार उन्नीस में जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में मेजर राहुल सिंह ने भी अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान दिया था। बाकी आपके लिए आज का सवाल कि इंडियन आर्मी में सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट को क्या कहा जाता है। और अब समय है आज के टॉप थ्री कमेंट्स का, जो ये रहे आपकी स्क्रीन पर।
तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बाकी हमारे मर्चेंडाइज के नए डिज़ाइंस को चेकआउट करना ना भूलें, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें।